प्रेंड के विडियो है उसके अंदर मैं आपको यह बताने वाला हूँ जो आपकी बाइक के बैटरी होती है उसके आखिर वैलिडिटी कित्ती होती है काफे सारे लोगों को यह पता नहीं होता है, जो हमारी बैटरी होती है, यह सोचते कि हमने वन टाइम पर्चेस कर लिया, तो यह लाइफ टाइम हमारी बैटरी चलेंगी, बट ऐसा नहीं होता है, उसके कुछ लाइफ होती है, कि कितने साल वो बैटरी चल सकती है, वो आपके या 4-wheeler की उसके अंदर जो बैटरी की लाइफ होती है कुछ लाइफ होती है जो कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कितने यर की उसकी लाइफ होती है और कितने आपको चलाना चाहिए यह सब तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहे काफी इन्फरमेटिव व उसकी जो लाइफ होती है मैं सीध शिदह आपको point to point बात करता हूँ आज का विडियो कोई लेंदी नहीं बनाएंगे शौट में आपको समझाती हुँ जो बैइक की होती है यह कहसकते ही जो टू विलर की बैटरी होती है उसकी जो लाइफ होती है वो अगर मैं ययर के से चार साल, तीन से चार साल वो बैटरी चलेंगी, उसके बाद आपको वो बैटरी रिप्लेस कराना ज़रूरी है, उसके बाद वो बैटरी ऐसी हो जाती, उसकी प्रॉप्री अच्छे से चार्ज नहीं होंगी यह XYZ कोई भी प्रॉप्लम आपको उसके अंदर फेस करना ही पड़ सकती है उसके अंदर आ सकती है, तो यह एक नॉर्मल जो जनरली देखा जाता है, जो experiments हुए है जो देखा गया है, जो यहाँ calculation जो हुए है, वो हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि 3-4 यर बैटरी की maximum life होती है अब क्या यह सही है बिल्कुल कि इतने ही साल चलेंगी ऐसा नहीं है, यह हो सकता है कि आपकी 2 साल ही चले क्यों यह आपके running की उपर भी है कि आप अपकी बैटरी का use कैसे कर रहे हो like कभी आपका कई बार मैंने यह देखा हूँ, यह मैं खुद मेरा point of view बता रहा हूँ कि मैंने कई बार यह देखा हूँ, कई बार लोग जाते है उनका petrol अगर खतम हो जाता है तो वो जबरदस्ती, भले यह हमें पता है कि petrol गाड़ी में नहीं है लेकिन फिर भी वो self मारते रहते means बैटरी से पावर ले रहे है अब हमें यह पता है कि उसके अंदर petrol नहीं है, चालू नहीं होगी लेकिन फिल भी self करके कोई problem वहाँ नहीं है, self करके कोई फाइदा वहाँ है नहीं, लेकिन फिर भी वो self करते अगर ऐसे ही, तो एक मैंने आपको replace करना पड़े means जो बैटरी का सही यूज करता है like self आप ले रहे हो, ठीक है on कर रहे हो, बहुत सही है यह करता है, हर कोई करता है यह गाड़ी में दिया गया है self आपके बैटरी के लिए उसके उपर आप load दाल देते हो बहुत ही ज़ादा तो बैटरी की life वहाँ कम हो जाएंगी अगर वो ही बहुत आप अच्छे professional driver हो अच्छा यूज कर रहे हो आप अपनी बैटरी का तो आपकी जो बैटरी है मैंने तो 3-4 साल कहा लेकिन वो 5 साल भी चल सकती है आपकी आपके यूज के उपर अगर बहुत खराब कोई यूज कर रहा है तो कम चलेंगी अच्छा कोई जो professional यूज कर रहा है तो उसकी और ज़्यादा life बढ़ सकती है अब मैं बात करता हूँ कार के case में कार की जो बैटरी होती हो बड़ी होती है उसकी life किती होती है उसकी जो वैलिडिटी होती है वो होती है 4 to 5 year यह कह सकते है 5 to 6 year हम यह पकड़ के चले 5 to 6 year उसकी वैलिडिटी होती है यानि 5 से 6 साल वो बैटरी चलेंगी अब मैंने वोई बात आपको इस कार के अंदर भी आएंगी कि अगर आपने टेख को अंदर भी फालतु की चीज़े अगर वहां यूज करें बैटरी से आप कुछ भी लगा रहे हो हैवी ब्लोवर्स लगा रहे है उसके अंदर हैवी जो हांस होते है वो सब अगर आप फिट करा रहे हो उसके अंदर जो के बैटरी के उपर लोड दाल रही है तो जो आपकी बैटरी की लाइफ है जो के मैंने कहा पांस से छे साल है वो घटके हो जाएंगी तीन साल हो सकता है उससे भी जल्दी खराब हो जाएं और अगर वो ही आप बहुत अच्छा यूज़ कर रहे हो अगर आप वैसा यूज़ करें तो अगर आप कोई भी फालतू का यूज़ करें बैटरी पर बहुत ज़्यादा अगर बर्डन आया लोड आया तो जो आपकी वैलिटी है जो आपकी लाइफ है बैटरी की वो कम हो जाएंगी ये डेफिनेटली कम हो जाएंगी वो बाइक के केस में भी कार के केस में भी आशा कर तो आपको समझ गयोंगा आकर जो आपकी बाइक की और जो कार की बैटरी लाइफ होती है वो आकर कित्ती होती है इसे आप बड़ा भी सकते हैं जैसे कि मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बताया और कम भी कर सकते हैं जैसे इस वीडियो के अंदर आपको मैंने बताया आज के लिए इतना ही मिलते हो आपने नेक्स वीडियो में जब तक के लिए गुड़ बाए